तो सबसे पहले बताइए आप कि एयरपोर्ट में क्या क्या मतलब डॉक्यूमेंट्स चेक किया था इमिग्रेशन पे आपको?
ये जो अपना कोलकाता एयरपोर्ट है ना, कोलकाता एयरपोर्ट में मैंने अपना सारा document।
हाँ। Hello guys, welcome back to my YouTube channel Ahmed Dubai vlogs. आज मैं आपको बताने वाला हूँ, अगर आप इंडिया में हो तो आप अगर सोच रहे हैं कि दुबई आने के लिए दुबई कैसे आना है, विजिट भी दुबई कैसे आना है, कैसे वीज़ा निकालना है, कैसे टिकट वगैरह क्या क्या पूरा प्रोसेस है, आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। मेरे साथ में एक भाई है, अंकित भाई। और अंकित भाई कैसे हो आप?
बढ़िया भाई,
अच्छा अंकित भाई, आप कहाँ से हो, कैसे अप्लाई किए थे यहाँ पे आने के लिए?
मैं कोलकाता से हूँ भाई। एक्चुअली क्या है कि मैं बहुत दिन से ही प्लान कर रहा था कि जाना है जाना है, दुबई जाना है, लेकिन मैं जहाँ भी देख रहा था कोई 70,000 तो कोई 80,000 तो 60,000।
अच्छा, दुबई आने के लिए है ना। और जिन लोग मांग रहे थे यहाँ पर आने के लिए, बाप रे।
हाँ, सबका अपना अपना चार्ज होता है।
अच्छा हाँ, वो
तो मैं सोचा कि क्यों ना खुद से ट्राई किया जाए, क्योंकि मैं अगर खुद से ट्राई करूँगा हो सकता है कि कभी मैं किसी के काम आ सकूँ, अगर कोई मेरे से पता किया तो।
अच्छा हाँ, वो खुद से एक नॉलेज हो जाता है कि मतलब कैसे कैसे मतलब अप्लाई करना, कैसे यहाँ पे आना है।
हाँ, तो मैं बहुत आप लोग का वीडियो और भी यूट्यूबर्स लोगों का वीडियो मैं देख दुख के उसके बाद मैं एक्सीगो ऐप में यूज़ करता था, तो वहाँ से मैंने टिकट का रेगुलर वाइज में चेक करता था कि क्या टिकट का रेट चल रहा है दुबई में, क्या नहीं चल रहा है, क्योंकि वो वेरी करता है टिकट का प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है।
हाँ अच्छा अच्छा, टिकट का प्राइस अभी क्या चल रहा है? हाँ, वो ऊपर नीचे होते रहता है। हाँ
तो मैंने टिकट जो है रिटर्न टिकट निकाला करीबन 22 से 23 हज़ार रुपये का, कोलकाता से, Kolkata to Mumbai, Mumbai to Dubai.
अच्छा अच्छा, वाया करके। तो मतलब वीज़ा आप कहाँ से निकाले थे?
वीज़ा एक कोलकाता में ही एक दमदम में एक है एजेंसी, हाँ ट्रैवल वाले से, वो ट्रैवल्स वाला मैंने से 14,000 रुपया लिया, 60 डेज visit वीज़ा, और कुछ नहीं।
अच्छा, दमदम में ट्रेवल्स वाले से निकाले थे। कितना लिया था वो ट्रेवल्स वाला? 14,000 रुपये। सिर्फ वो वीज़ा दिया फिर और कुछ दिया?
एक केबी वीज़ा होता है ना अपना, केबी वीज़ा उसने निकाला,
इंश्योरेंस वगैरह? हाँ, इंश्योरेंस वगैरह दिया उसमें?
हाँ उसमें आपका इंश्योरेंस भी था, लेकिन फिर भी मैं अपना सेफ्टी के लिए अलग से मैंने इंश्योरेंस भी निकाला था रिलायंस का।
इंश्योरेंस दिया। अच्छा, साइड से मतलब अलग से इंश्योरेंस भी करवा लिए थे अपना। तो वहाँ से कितना लगा? 17,000 बोले।
वहाँ पे 14,000 लगा
14,000 वहाँ पे वीज़ा का लगा। उसके बाद टिकट का कितना लगा आने का?
टिकट का, मेरा 23,000 रुपया पड़ा और 14,000 रुपया उसका पड़ा।
23,000 टिकट का पड़ा।
हाँ
और उसके बाद फिर डमी टिकट भी निकाले थे या फिर रियल टिकट निकाले थे?
नहीं, मैंने रियल टिकट ही निकाला है, उसको कैंसिल नहीं किया, अभी उसको रखा है उसको, तो मैं ये कर सकता हूँ ना, टाइम एक्सटेंड कर सकता हूँ, कुछ सडन अमाउंट आपका कटेगा।
फिर कैंसिल कर दिया उसको। अभी तो मतलब उसमें अभी टाइम है ना। हाँ हाँ हाँ, उसमें आप तो टाइम एक्सटेंड भी कर सकते हैं। हाँ, उसमें ज़्यादा नहीं, 500 रुपया कटता है शायद इंडिया का।
500 नहीं, मेरा थोड़ा ज़्यादा है क्योंकि
अच्छा वो हाँ, सब टिकट का मतलब अलग अलग होता है।
हाँ 3-4 हज़ार के आसपास है मेरा।
तो मतलब यहाँ पर आने के लिए आप वीज़ा ले लिए, टिकट हो गया आपका, उसके बाद इंश्योरेंस हो गया, फिर होटल बुकिंग भी करवाए थे?
वीज़ा लिया, टिकट लिया, इंश्योरेंस लिया, होटल मैंने यहाँ पे बुक किया था, नहीं, रियल होटल ही बुकिंग किया था एक्चुअली।
डमी होटल बुकिंग या फिर रियल होटल बुकिंग करवाए थे? अच्छा, फिर वहाँ पर स्टे किए थे?
वहाँ पर मैंने 3 दिन स्टे किया। ओवरऑल मेरा खुद से मैंने किया तो करीबन करीबन वो धर लो आप 40 से 45 का आसपास पड़ा, लेकिन मैं खुद से किया सारा।
मतलब 45,000 लगा भाई को यहाँ तक पहुँचने में, पूरा दुबई में लैंड करते हुए, है ना, होटल बुकिंग पूरा सब कुछ करवाने के बाद।
बिल्कुल बिल्कुल, सब कुछ 3 दिन स्टे का भी सब कुछ लेने के बाद।
अच्छा, आप एक बार बताइए सबसे इम्पोर्टेंट बात, तो सबसे पहले बताइए आप कि एयरपोर्ट में क्या क्या मतलब डॉक्यूमेंट्स चेक किया था इमिग्रेशन पे आपको?
ये जो अपना कोलकाता एयरपोर्ट है ना, कोलकाता एयरपोर्ट में मैंने अपना सारा डॉक्यूमेंट दिया, ठीक है।
हाँ अच्छा,
यहाँ पे मेरा जो होटल बुकिंग है तो जिसने मैंने चेक करा था, मतलब इंडियन एयरलाइंस से मैंने, एयर इंडिया से मैंने बुक किया था, तो एयर इंडिया का टिकट था, तो उसने जस्ट वहाँ पे चेक हुआ।
एयर इंडिया का टिकट था।
उसके बाद फिर मुंबई का जो इमिग्रेशन है, इमिग्रेशन ऑफिस में, इमिग्रेशन जो है ना वो जगह पे, हाँ केबिन जो बना हुआ है इमिग्रेशन, वहाँ पे मैंने क्यों जा रहा है, किस लिए जा रहा है, बस ये थोड़ा बहुत, मैं जा रहा हूँ घूमने के लिए जा रहा हूँ।
हाँ हाँ, जो बना होता है, भी बना होता है। तो पूछता है, तो आप क्या बताया था वहाँ पर क्यों जा रहा है घूमने के लिए?
हाँ कुछ नहीं, कुछ नहीं, कुछ नहीं चेक किया, वो जस्ट आपका डॉक्यूमेंट जस्ट थोड़ा देख लिया, अदरवाइज कुछ नहीं।
आप कुछ डॉक्यूमेंट्स भी चेक किया था? वही जब भी आप एयरपोर्ट पे, हाँ जब भी आप एयरपोर्ट पे जाओगे ना इमिग्रेशन के पास, तो आपको सिर्फ यही पूछेगा कि मतलब बहुत से एयरपोर्ट में पूछता है, मुंबई देखिए मुंबई एयरपोर्ट पूछता है, कोलकाता में नहीं पूछता, दिल्ली में भी नहीं पूछता। कभी कभी बाई चांस पूछ लेता है कि आप दुबई क्यों जा रहे हो, आप विजिट वीज़ा को जाहिर सी बात आप यहाँ पे विजिट करने के लिए और घूमने के लिए, ये नहीं बोलना कि मैं जा रहा हूँ दुबई में जॉब करने के लिए, जॉब सर्च करने के लिए। तो जैसे आप बोलोगे ना दुबई जा रहे हैं जॉब सर्च करने के लिए, आपको वहीं पर रिजेक्ट कर देगा। तो आपने जो वीज़ा जो निकाला था अंकित भाई 14,000 में, कितना दिन का वीज़ा था वो?
ये 60 डेज़ का था Visit Visa,
60 डेज़ का। अभी 3 मंथ का visa भी आप पूछे होंगे कि मिल रहा कि नहीं मिल रहा?
3 मंथ का वीज़ा अभी तो नहीं मिल रहा है।
3 मंथ का वीज़ा भी नहीं मिल रहा, मतलब 2 महीने का आपका वीज़ा।
यहाँ पे आने के बाद आप थोड़ा खुद को समय दे सकते हैं, अगर आपको 60 डेज में जॉब नहीं मिला तो आप ये कर सकते हो कि वीज़ा को आप एक्सटेंड करवा लो,
हाँ, 1 मंथ एक्सटेंड करने का यहाँ पर अभी चांस दिया है गवर्नमेंट ने।
बस
पहले मतलब ये नहीं था, अगर आप 2 मंथ कराना चाहते हो तो आपको इन आउट करना पड़ेगा। 1 मंथ आपको ईजिली हो जाएगा, यहाँ पे बहुत कम पैसा में हो जाएगा 1 मंथ का एक्सटेंड कराना आपको है तो। अगर आपको एक्सटेंड नहीं कर 2 मंथ का करवाना है फिर आपको इन आउट करना बहुत ज़रूरी है। पहले की तरह नहीं है कि पहले क्या होता था कि 500 दरम दे के इन आउट हो जाता था, अब नहीं होता है। अभी आपको मतलब कहीं कुवैत या फिर ओमान कहीं भी जाकर इन आउट करवाना पड़ेगा। अभी जब एक बात और, जब आप एयरपोर्ट पे जब आ रहे हो तो आपको फॉर्मल ड्रेस में मतलब अच्छा गुड लुकिंग होना चाहिए।
एकदम आपको फिट फाट दिखना है।
हाँ, फिट फाट दिखना, ऐसा नहीं कि मतलब गरीब टाइप का दिख रहे हो एयरपोर्ट में। तो उसमें क्या होता है मालूम है, बंदे को शक होता है इमिग्रेशन वाले को, ये बंदा वहाँ पे घूमने तो नहीं जा रहा है। फिर भी लोग, हाँ अच्छा मुंबई में, अच्छा दुबई में, हाँ
नहीं, जैसे जैसे मेरे सामने एक पाकिस्तानी भाई था, ठीक है, उस यहाँ पे दुबई में, तो उसको क्या, उसका वीज़ा देखने के बाद उसको अलग डायरेक्शन पे ले लिया गया, उसका सिक्योरिटी गार्ड आया उसको लेके।
अच्छा यहाँ पे जो यहाँ दुबई में भी इमिग्रेशन होता है फिर, है ना?
हाँ, दुबई में भी इमिग्रेशन होता है।
हाँ दुबई, हाँ
जैसे मेरे से कुछ पूछा नहीं गया, लेकिन मेरे से आगे वाले जो बंदे लोग हैं उनसे बहुत सारा क्वेश्चन किया जा रहा है, क्या है नहीं है किस लिए है।
अच्छा,
तो वैसे आपका, आप अपना गेटअप थोड़ा अच्छा बना के आओ, बस ये मैं बोलूँगा।
इसलिए आप यहाँ पर आए हो। हाँ, इसलिए कि Visit Visa पे अभी आप आ रहे हो ना, तो आपको गेटअप अच्छा होना चाहिए कि मतलब थोड़ा सा गुड लुकिंग दिखना चाहिए, मतलब फॉर्मल टाइप का ड्रेस वगैरह पहन लिया तो मतलब लगे कि हाँ थोड़ा पैसा वाला बंदा है, तो वो आपसे ज़्यादा क्वेश्चन वगैरह नहीं करेगा, ईजी हो जाता है वहाँ पे, ज़्यादा इमिग्रेशन में कुछ पूछेगा नहीं। तो वीज़ा जो है ना आपको मेक माई ट्रिप पे भी वीज़ा निकलता है, उसमें जो है ना आपको प्रोसेस क्या होता है, जैसे आप वहाँ पे अप्लाई करोगे ना, इसलिए आपके पास एक्सपीरियंस नहीं रहेगा अप्लाई करने का। तो ये वीज़ा का जो प्रोसेस जो होता है उसमें जैसे आप अप्लाई करोगे ना तो हल्का सा मिस्टेक होगा ना तो पैसा आपका जो कट जाएगा 14,000 रुपया, तो वो आपको रिटर्न नहीं मिलेगा। अगर हल्का भी कुछ मिस्टेक हुआ तो वीज़ा निकलने में प्रोसेस आपको नहीं हो पाएगा, वो मतलब पैसा आपका कट जाएगा। अगर कुछ भी गलती मिस्टेक हुआ तो फिर वीज़ा आपका रिजेक्ट कर जाएगा, नहीं हो पाएगा। इसलिए सबसे बेहतर यही है कि कोई अभी ट्रेवल एजेंसी है वहाँ पर जाके अपना वीज़ा अप्लाई करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा, ज़्यादा चांस मिलता है।
बस बिल्कुल सही है।
खुद से रिस्क नहीं ले, अगर आपको ज़्यादा नॉलेज नहीं है इसके बारे में तो खुद से रिस्क लेना मतलब बेकार है।
और जब आप,
कहीं से जाके ट्रेवल एजेंसी जाके वहाँ से जाके निकाल ले वीज़ा। वीज़ा निकालने में ज़्यादा खर्च नहीं आता, 14,000 रुपये वीज़ा आता है, बाकी सारा कुछ मतलब अपने से कर ले खुद से, मतलब यहाँ का होटल बुकिंग करवा ले, प्लस फिर इंश्योरेंस जो होता है, इंश्योरेंस में तो वो वीज़ा का साथ में देगा इंश्योरेंस, बट भाई ने साइड से भी इंश्योरेंस करवाया था रिलायंस का, है ना, तो साइड से।
हाँ मैंने करवाया था,
बाकी टिकट का जो है ना प्राइस ऊपर नीचे होते रहता है, कभी 12,000 में टिकट आ जाता है, कभी 15,000, कभी 20,000, कभी 25,000। जब मैं आया था तो मेरा उस टाइम टिकट था 25,000, आप कितना आए थे? 23,000 बोले आप।
मेरा अप डाउन दोनों मिला के 23 पड़ा था।
अच्छा, भाई का मतलब आने जाने का दोनों मिला के 23,000 पड़ा वन साइड, मतलब हाँ 11,500, मतलब अभी बहुत, अभी टिकट का अभी रेट ऐसे भी कम हो, जब से कोरोना ख़त्म हुआ तब से टिकट का रेट अभी जो है ना कम हो चुका है।
ऐसे वन साइड मेरा 11,500 के आसपास पड़ा।
12,000 मैक्सिमम प्राइस है, 12 से 15। अगर आप 15 दिन पहले निकालोगे ना तो 10 से 12 हज़ार के अंदर में हो जाएगा। अगर करंट में निकालोगे 10 दिन के 1 वीक के अंदर में, फिर आपको उसमें 15,000 20,000 भी लग सकता है टिकट का। इंडिया का बेसिकली पूरा ये पूरा इन्फॉर्मेशन है। अगर आप इंडिया से आ रहे हो दुबई तो कैसे आना है पूरा मैं आपको इस वीडियो में बता चुका हूँ कि इस स्टेप से यहाँ पर आना है जॉब सर्च करने के लिए। और यहाँ पर आने के बाद जब यहाँ पर जैसे आप लैंड करोगे आपका मतलब जाहिर सी बात है आपका यहाँ पर होटल बुकिंग रहेगा या फिर कोई दोस्त के पास रूम लिए हो तो वहाँ पर आप डायरेक्ट दुबई एयरपोर्ट जैसे लैंड करोगे ना, अगर आप दिन में हो तो सबसे बेटर है कि आप वहीं पर जो है ना मेट्रो का कार्ड बना लें, वहाँ से डायरेक्ट आप मेट्रो जहाँ जाना चाहते हो वहाँ चले जाएँ, वो सबसे आपको अच्छा रहेगा। या फिर वहाँ से कैब बुक कर ले, वो भी आपको आसानी होगा यहाँ पर आने के लिए, आपका मतलब जहाँ पर रूम है वहाँ पर जाने के लिए आसानी होगा। ये पूरा इन्फॉर्मेशन था आज का पूरा, मतलब इंडिया से दुबई कैसे आना है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें और दोस्तों लोग में शेयर करें। खुदा हाफिज़।